आईपील 2022 के लिए डेली कैपिटल्स ने भी अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दी है जहां पहले प्रैक्टिस सेशन में प्रित्वी शौ, शारदूल ठाकुर, रिशप पंत, कुल्दी पियादव, अक्षर पतेल के साथ साथ डेली के सभी प्लेयर्स शामिल थे। प्रैक्टिस के दौरान सबसे पहले बैटिंग करने आए ओपनिंग बैट्समेन प्रित्वी शौ। प्रित्वी शौ ने नेट्स में ज़्यादा तर अटैकिंग बैटिंग की और पहली ही बॉल से अटैक करने लगे। आईपील 2021 में प्रित्वी शौ ने मात्र आठ मैचों में 308 रन बनाये थे और वही फार्म प्रित्वी शौ आईपील 2022 में भी बरकरार रखना चाहेंगे। IPL 2022 के लिए डेली कैपिटल्स ने पृत्वी शौ को 7.50 करोर में रिटेन किया है डेली कैपिटल्स के दूसरे नेट्स में विकेट कीपर बैट्समें के एस भरत बैटिंग कर रहे थे जहां के एस भरत में प्रैक्टिस के दौरान ज़्यादा तर डिफेंसिव बैटिंग की डेली कैपिटल्स ने के एस भरत को IPL 2022 के आक्शन में 2 करोड में खरीदा है IPL 2021 में के एस भरत रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की ओर से खिलते थे और जादा तर मिडल ओर्डर्स में ही बैटिंग करते थे IPL 2022 के लिए के एस भरत डेली कैपिटल्स के लिए जादा तर मिडल ओर्डर्स में ही बैटिंग करते हुए नजर आएंगे केस भरत के बाद बैटिंग करने आये मंदीप सिंग जिने IPL 2022 के आउक्षन में डेली कैपिटल्स ने 1.10 करोर में खरीदा है और मंदीप सिंग डेली कैपिटल्स के लिए लोवर मिडल ओर्डर में बैटिंग करते हुए नजर आएंगे इन सब के इलावा अंडर 19 प्लेयर यश धुल ने भी अपनी बैटिंग से सबको इंप्रेस किया डेली कैपिटल्स के 1st प्रैक्टिस सेशन के आखिर में बैटिंग करने आये कैप्टन रिशब पन्त रिशब पन्त ने पूरे प्रैक्टिस सेशन में सिर्फ अटैकिंग बैटिंग ही की पन्त के इलावा फास्ट बॉलर शार्दूल ठाकूर, चाइना मैन बॉलर कुल्दी प्यादव और आल राउंडर अक्षर पतेल भी डेली कैपिटल्स के 1st प्रैक्टिस सेशन में प्रैक्टिस करते हुए नजर आए तो दोस्तो डेली कैपिटल्स में से आपका फेवरिट प्लेयर कौन सा है हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें और चैनल को भी सस्क्राइब कर दें थैंक्यू फॉर वाचिंग